Hello friends, welcome to Bright Squash YouTube channel. आज मैं आपको दसवीं कक्षा के अर्थशास्त्र अर्थात Economics के महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में बताएंगे। यह एक तरह से notes है जो काफ़ी मेहनत से तैयार किया गया और काफ़ी महत्वपूर्ण notes हैं जो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। अगर आप किसी भी बोर्ड से दसवां की तैयारी कर रहे हैं, Tenth का प्रिपेयर कर रहे हैं, तो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है यह वीडियो। और इस पर कई सारे जो है सब्जेक्ट के फिजिक्स हो गया, chemistry, biology, history, economics, civics, जितने भी है, ज्योग्राफी है, सारे notes जो है इस चैनल पे आपको मिल जाएंगे। अगर आपने ब्राइट squash YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं करा तो अभी सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाले वीडियो का जो है अपडेट मिलता रहे। यह चैनल आपके लिए, लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है क्योंकि इस पर जो है कॉम्पिटे-, कॉम्पिटेटिव लेवल तक की तैयारी होती है। इस पर हर वीडियो आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर के। सब तो सबसे पहला प्रश्न देख लेते हैं। अर्थव्यवस्था तीन प्रकार की होती हैं। अर्थव्यवस्था तीन प्रकार की होती हैं, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, समाजवादी अर्थव्यवस्था और मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो यहाँ पे अर्थव्यवस्था तीन प्रकार की होती हैं, ये आपने देख लिया, पूंजीवादी, समाजवादी और मिश्रित। इसके बाद देख लेते हैं क्या है, तो भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है। भारत की अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थव्यवस्था है। भारत की अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थव्यवस्था है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के उदाहरण क्या है? अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया। अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया में जो है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है। इसके बाद देख लेते हैं समाजवादी अर्थव्यवस्था। समाजवादी अर्थव्यवस्था कहाँ देखने को मिलते हैं? चीन और क्यूबा में हमें समाजवादी अर्थव्यवस्था देखने को मिलते हैं। समाजवादी अर्थव्यवस्था चीन और क्यूबा में हमें देखने को मिलता है। इसके बाद है भारत में योजना आयोग। भारत में योजना आयोग का गठन कब हुआ था? 15 मार्च 1950 ईस्वी को। 15 मार्च 1950 ईस्वी को हुआ था। भारत में योजना आयोग का गठन 15 मार्च 1950 ईस्वी को हुआ था। इसके बाद है योजना आयोग को खत्म कर नीति आयोग की स्थापना कब की गई? 1 जनवरी 2015 को। 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई। इसके बाद है याद रखना फ्रेंड्स, नीति आयोग के जो है अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं। यह कई बार पूछा जाता है। इसके बाद है राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यह आपको याद रखना है, किसी भी एग्जाम में कभी भी आ सकता है। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? तो 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। आप तारीख याद नहीं रखें लेकिन इसे भी याद रखना है, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन उन्नीस सौ बावन में हुआ था। इसके बाद है पंचवर्षीय योजना का काल। तो कुछ महत्वपूर्ण पंचवर्षीय योजना है, यह आपको याद रखना है। पहली पंचवर्षीय योजना, दूसरी, तीसरी और योजना अवकाश क्या है। वैसे तो पंचवर्षीय योजना बहुत सारे हैं लेकिन इसमें मुख्य आपको याद रखना है। तो देख लेते हैं, पहली पंचवर्षीय योजना का कार्य काल क्या था? उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक। पहली पंचवर्षीय योजना जो था यह उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक था। इसके बाद है दूसरी पंचवर्षीय योजना। तो दूसरी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था? उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ। इसी में पाँच वर्ष जोड़ देना है, जैसे कि उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन, इसके बाद है छप्पन से पाँच जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा? इकसठ। तो उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ हो गया दूसरी पंचवर्षीय योजना। फिर इसमें पाँच जोड़ देंगे, उन्नीस सौ इकसठ और पाँच छियासठ, तो उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ तक तीसरी पंचवर्षीय योजना। तो आपको यहाँ पे एक चीज़ याद रखना है, पहली पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में। तो उन्नीस सौ इक्यावन में जब पहली पंचवर्षीय योजना शुरू हुआ तो यह पाँच वर्षों के लिए होता है, तो उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक चला। अब छप्पन से जो है, छप्पन से जो है पाँच वर्ष जोड़ देंगे तो क्या होगा? इकसठ। तो उन्नीस सौ छप्पन से या उन्नीस सौ इकसठ तक चला दूसरी पंचवर्षीय योजना। फिर उन्नीस सौ इकसठ में अगर हम पाँच वर्ष जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? उन्नीस सौ छियासठ। तो यह तीसरी पंचवर्षीय योजना जो है यह उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ तक चला। तो ये जो है पहली, दूसरी, तीसरी काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसका कार्यकाल आपको याद रखना है। अगर एक और बात करें तो योजना अवकाश, योजना अवकाश पूछा जाता है कि योजना अवकाश जो है उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर के बीच योजना अवकाश रहा। असल में क्या था कि पंचवर्षीय योजना पाँच वर्षों का होता था, लेकिन यह एक योजना अवकाश जो है एक एक वर्ष बढ़ा करके उन्नीस सौ छियासठ से जो है उन्नीस सौ उनहत्तर तक किया गया। तो इसी को योजना अवकाश कहा जाता है, उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक के काल को। इसके बाद है बारहवीं तथा अंतिम पंचवर्षीय योजना का काल क्या था? तो बारहवीं तो योजना जो पंचवर्षीय योजना था, पंचवर्षीय योजना इसमें जो है पाँच वर्षों का योजना होता था, पाँच वर्षों का कार्यकाल होता था इसका। और इसी योजना आयोग जो था, योजना पंचवर्षीय योजना को ख़त्म करके इसके स्थान पर क्या आया? नीति आयोग, नीति आयोग की स्थापना की गई। तो कहते हैं कि अंतिम जो पंचवर्षीय योजना था वह बारहवीं पंचवर्षीय योजना था। अंतिम पंचवर्षीय योजना कौन सी थी? बारहवीं थी अंतिम पंचवर्षीय योजना। और अगर इसके कार्यकाल की बात करें तो 2012 से 2017 तक था। याद रखना फ्रेंड्स, काफ़ी महत्वपूर्ण है। पंचवर्षीय योजना के स्थान पर योजना आयोग की स्थापना की गई, ये आपने ऊपर में पढ़ चुका है। योजना आयोग की स्थापना कब की गई, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपने पढ़ा था कि योजना आयोग, योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई एक जनवरी 2015 को की गई थी। कि इसी पंचवर्षीय योजना को खत्म करके योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई। अंतिम पंचवर्षीय योजना बारहवीं पंचवर्षीय योजना थी जिसका कार्यकाल 2012 से 2017 था। इसके बाद क्या आ गया? तो नीति आयोग आ गया। इसके बाद क्या आ गया? नीति आयोग। नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 को की गई थी, याद रखना 1 जनवरी 2015 को। इसके बाद है एटीएम का पूरा नाम क्या है? एटीएम का पूरा नाम होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। याद रखना है फ्रेंड्स, ऑटोमेटेड टेलर मशीन होता है एटीएम का पूरा नाम, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। इसके बाद है प्रति व्यक्ति आय बराबर होता है राष्ट्रीय आय कुल जनसंख्या। ये जो है इसका मतलब क्या है, राष्ट्रीय आय में अगर कुल जनसंख्या से भाग देंगे तो यह प्रति व्यक्ति आय जो है हमें मिलेगा। तो कहते हैं प्रति व्यक्ति आय बराबर होता है राष्ट्रीय आय बटे कुल जनसंख्या, राष्ट्रीय आय बटे कुल जनसंख्या। इसके बाद है ग्रामीण क्षेत्रों में कितनी कैलोरी प्रति व्यक्ति प्रतिदिन निर्धारित की गई है? 2400 कैलोरी। तो यहाँ पे जो है ग्रामीण क्षेत्रों में 2400 कैलोरी कैलोरी और शहरी क्षेत्रों में 2100 कैलोरी की आवश्यकता होती है, अर्थात आवश्यकता होती नहीं है, इसमें निर्धारित की गई है।
कि ग्रामीण क्षेत्रों में कितनी कैलोरी प्रति व्यक्ति प्रतिदिन, प्रतिदिन मतलब हर दिन निर्धारित की गई 2400 कैलोरी, और शहरी क्षेत्रों में यही जो है कैलोरी प्रतिदिन निर्धारित की गई है 2100 कैलोरी। ऐसा क्यों? तो आप ऐसा इसको आप याद रख सकते हैं कि ग्रामीण क्षेत्रों में कठिन कार्य, कठिन परिश्रम करना पड़ता है लोगों को, अर्थात खेतों में काम करना पड़ता है या कहीं भी, तो जो है इस दृष्टि से देखा जाए तो गाँव के लोग काफ़ी मेहनती होते हैं और वह कठिन परिश्रम करते हैं, इसलिए उनको अधिक कैलोरी की आवश्यकता होती है। तो इसलिए निर्धारित किया गया है कि जो ग्रामीण क्षेत्रों में 2400 कैलोरी की आवश्यकता होती है और शहरी क्षेत्रों में आप देख सकते हैं कि शहरी क्षेत्रों में कई सारे काम तो कई तरह के होते हैं, लेकिन जो ऑफिस लाइन होते हैं जैसे कि कंप्यूटर चलाना हो गया या कोई भी ऐसे काम होते हैं जो ऑफिस में फाइलिंग का काम हो गया या टेली कम्युनिकेशन का काम हो गया, तो ये सब काम कई आसान होता है। इसलिए जो है शहरी क्षेत्रों में जो है इक्कीस सौ कैलोरी निर्धारित की गया, निर्धारित की गई है। अर्थात शहरी क्षेत्रों में जो है जो कठिन परिश्रम कम देखा जाता है, इसलिए जो है याद रख सकते हैं आप इसको आसानी से ग्रामीण क्षेत्रों में 2400 कैलोरी और शहरी क्षेत्रों में 2100 कैलोरी निर्धारित की गई हैं। इसके बाद है नरेगा कम से कम कितने दिनों की रोजगार देने की व्यवस्था करता है? 100 दिनों की। नरेगा जो है यहाँ पे याद रख सकते हैं, नरेगा एक योजना है जो कि कम से कम जो है 100 दिनों की रोजगार देने की गारंटी देता है। इसके बाद है राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यह आपको याद रखना है। राष्ट्रीय आय की गणना करता है तो ये केंद्रीय सांख्यिकी संगठन करता है, इसको सी एस ओ कहते हैं। सी एस ओ मतलब होता है सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑर्गेनाइजेशन। तो ये राष्ट्रीय आय की गणना करता है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। इसके बाद है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सी एस ओ की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौवन में। काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये आपको याद रखना है। तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन जो राष्ट्रीय आय की गणना करता है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। इसके बाद है भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान किसने लगाया था? दादा भाई नौरोजी। कब लगाया था? अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में। सबसे पहले अगर राष्ट्रीय आय की गणना या अनुमान की बात करें तो सर्वप्रथम दादा भाई नौरोजी ने अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में लगाया था भारत के सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान। इसके बाद है poverty and un British rule in India के लेखक कौन है? दादा भाई नौरोजी। तो यहाँ पे महत्वपूर्ण किताब है, ये पुस्तक आपको याद रखना है, poverty and un British rule in India. Poverty and un British rule in India के लेखक हैं दादा भाई नौरोजी। इस किताब में उन्होंने प्रति व्यक्ति आय बीस रुपया बताया था। प्रति व्यक्ति आय कितना बताया था? बीस रुपया बताया था। इसके बाद है प्रश्न, किसी अध्यक्षता, किसकी अध्यक्षता में एक राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया गया जिसका काम राष्ट्रीय आय का अनुमान करना था? तो ये पीसी महालनोबिस की अध्यक्षता में एक समिति गठित की गई। यहाँ पे याद रखना फ्रेंड्स, पीसी महालनोबिस की अध्यक्षता में एक समिति गठित की गई। समिति का नाम क्या था? राष्ट्रीय आय समिति। राष्ट्रीय आय समिति गठित की गई पीसी महालनोबिस की अध्यक्षता में। इसका काम क्या था? राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाना। राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाने के लिए जो है एक राष्ट्रीय आय समिति याद रखना है आपको, ये याद रखना है कि राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाने के लिए एक राष्ट्रीय आय समिति गठित की गई, किसके अध्यक्षता में? पीसी महालनोबिस की अध्यक्षता में। रिपोर्ट प्रस्तुत किया था उन्नीस सौ इक्यावन में। आप जितनी बार रिवीजन करेंगे उतना ही आपके दिमाग में फिट होगा, आपको याद रहेगा। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन बार जरूर देखें, आपका फुल कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। एग्जाम देने से पहले भी इस वीडियो को देख के जाएँ ताकि जो है आपके एग्जाम में किसी भी कोई भी प्रश्न छूटे नहीं और आप जो है अच्छा नंबर ला सको। यहाँ पे देख लेते हैं देश और मुद्रा है। तो कुछ प्रमुख देश और उनके मुद्रा का नाम क्या है, तो कई कई बार हमारे पड़ोसी देश के करेंसी के बारे में पूछा जाता है कि करेंसी का नाम क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सबसे पहले भारत, भारत में करेंसी को क्या कहते हैं? रुपया। यहाँ पे नाम है, मुद्रा का नाम जो है यहाँ पे दिया है। पाकिस्तान में मुद्रा को क्या कहते हैं? रुपया। तो भारत और पाकिस्तान में रुपया कहते हैं। यहाँ पे अगर बात करें बांग्लादेश में, तो बांग्लादेश में टका कहते हैं। याद रखना है आपको, बांग्लादेश में मुद्रा को क्या कहते हैं? टका। नेपाल में रुपया। ये सब कुछ हमारे पड़ोसी देश हैं, ये सब एग्जाम में पूछा जाता है पड़ोसी देश के करेंसी के बारे में। याद रखना है आपको, नेपाल में भी रुपया कहते हैं। तो आप ठीक से याद रख सकते हैं। यहाँ पे आपने देखा कि भारत, पाकिस्तान और नेपाल, इसमें जो है रुपया ही कहा जाता है। यहाँ पे एक देश था बांग्लादेश, बांग्लादेश में रुपया को टका कहा जाता है। अमेरिका में डॉलर कहा जाता है, इंग्लैंड में पाउंड कहा जाता है। इसके बाद है रूस, रूस में रूबल कहा जाता है। मुद्रा को, मुद्रा का नाम क्या है? रूस में रूबल। सिंगापुर में डॉलर, अफगानिस्तान में अफगानी, अफगानिस्तान में अफगानी, ईरान का है रियाल, ईरान का रियाल और इराक का दिनार। तो याद रखना आपको, इराक की मुद्रा का नाम क्या है? दिनार। ये सब कुछ इंपॉर्टेंट है। इसके बाद भारत की राजधानी कहाँ है? भारत की राजधानी दिल्ली, यह आप सबको पता ही होगा, काफ़ी आसान प्रश्न है। भारत की राजधानी कहाँ है? दिल्ली। इसके बाद है भारत की वित्तीय राजधानी, भारत की वित्तीय राजधानी कहाँ है? मुंबई में। यह कई बार पूछा गया एग्जाम में, याद रखना है आपको। वित्तीय राजधानी की बात करें तो मुंबई हो जाएगा और सिर्फ राजधानी की बात करें तो दिल्ली, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। इसके बाद है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना कब की गई थी? 1975 में। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना 1975 में की गई थी। इसके बाद है राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना कब हुआ था? 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को। 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना की गई थी, 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी। याद रखना है, इसको नाबार्ड कहते हैं। यह सीधे से प्रश्न आ सकता है, नाबार्ड की स्थापना कब की गई थी? 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी। और इसका पूरा नाम देखें तो राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक कहा जाता है। इसके बाद है राष्ट्रीय कृषि, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है। नाबार्ड का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई। इसके बाद है प्रश्न, भारत का केंद्रीय बैंक का नाम क्या है? Reserve bank of India. Bharat का केंद्रीय बैंक है जिसको सेंट्रल बैंक कहते हैं, या है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, और इसको हिंदी में बोले तो भारतीय रिजर्व बैंक कहते हैं। यह भारत का केंद्रीय बैंक।
अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? 1 अप्रैल 1935 को। भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है। भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय मुंबई। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। तो भारतीय रिजर्व बैंक का जो राष्ट्रीयकरण किया गया उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में किया गया। तो रिजर्व बैंक से संबंधित जितने भी प्रश्न बनते हैं यह आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। यहाँ से आपको बता दूँ कि रिजर्व बैंक से संबंधित प्रश्न एक बार रिवीजन कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रिवीजन में भारत का केंद्रीय बैंक का नाम क्या है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जिसको भारतीय रिजर्व बैंक कहते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब की गई थी? तो 1 अप्रैल 1935 को। भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है। और इसका राष्ट्रीयकरण की बात करें तो रिजर्व बैंक की जो है राष्ट्रीयकरण किया गया था उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। इसके बाद प्रश्न है, ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा विश्व की विभिन्न अर्थव्यवस्थाओं का एकीकरण किया जाता है ताकि वस्तु एवं सेवाओं का प्रवाह हो सके, क्या कहलाता है? वैश्वीकरण। तो वैश्वीकरण आपने सुना होगा, वैश्वीकरण या जिसको ग्लोबलाइजेशन बोलते हैं, भूमंडलीकरण बोलते हैं। तो ये जो है ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा क्या होता है तो विश्व की विभिन्न अर्थव्यवस्थाओं का एकीकरण किया जाता है इसमें, ताकि वस्तुओं और सेवाओं का आदान प्रदान हो सके। तो वस्तुओं और सेवाओं का जो है प्रवाह हो सके, इससे ही वैश्वीकरण कहते हैं। इसके बाद है उदारीकरण। उदारीकरण ये तीनों काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। ये तीनों वैश्वीकरण, उदारीकरण और एक है निजीकरण। निजीकरण ये एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो वैश्वीकरण मैंने जो है ऊपर आपको बता दिया। यहाँ पे उदारीकरण के बारे में देखते हैं। उदारीकरण कहते हैं सरकार के द्वारा लगाए गए सभी अनावश्यक नियंत्रणों तथा प्रतिबंधों जैसे कि permit, licence, quota, permit, licence, quota आदि से अर्थव्यवस्था की मुक्ति क्या कहलाता है? उदारीकरण कहलाता है। उदारीकरण की परिभाषा भी पूछ देता है या उदारीकरण से आप क्या समझते हैं, प्रकाश डालें। तो यहाँ पे डेफिनेशन ही है, उदारीकरण का डेफिनेशन आप देख सकते हैं। कहते हैं कि सरकार के द्वारा लगाए गए सभी अनावश्यक नियंत्रणों तथा प्रतिबंधों जैसे कि परमिट हो गया, लाइसेंस हो गया, कोटा हो गया आदि से अर्थव्यवस्था की मुक्ति क्या कहलाती है? उदारीकरण। उदारीकरण का तात्पर्य है कि सरकार के द्वारा कुछ उदार होना पड़ता है ताकि जो है आम जनता जो है बिजनेस में कदम बढ़ा सके, वो अपने जो है दम पे बिजनेस कर सके, कोई जो है कंपनी हो या फैक्ट्री हो या कोई भी चीज़ का जो है वो व्यापार कर सके। तो व्यापार करने के लिए इतने नियम कानून होते हैं, उतना परमिट लेना पड़ता है, लाइसेंस होता है, कोटा होता है। इस सब चक्कर में कई सारे आम इंसान जो है इस रजिस्ट्रेशन के चक्कर में या इस सब चक्कर में जो है काफ़ी परेशान हो जाते हैं या नहीं करना चाहते हैं। तो ये उदारीकरण से क्या होता है कि जो है ये उदारीकरण से तरक्की या विकास होता है, जैसे कि आम इंसान भी जो है बाज़ार में आते हैं प्रतिस्पर्धा करने के लिए, वो अपना व्यापार करते हैं, जिससे कि सरकार अगर उदार होते हैं तो उदारीकरण से जो है काफ़ी अर्थव्यवस्था को जो है इसमें गति मिलती है और काफ़ी विकास देखने को मिलता है। तो इसे ही जो है कहते हैं उदारीकरण। तो सरकार के द्वारा छूट दिया जाता है, जितने भी नियंत्रण होता है सरकार के द्वारा या प्रतिबंध लगाए जाते हैं उसी में कहते हैं कुछ छूट दिया जाता है, जिससे कि आम जनता भी जो है व्यापार में आ सके और वो अपना बिजनेस कर सके, इसे ही उदारीकरण कहते हैं। इसके बाद निजीकरण देख लेते हैं। निजीकरण क्या होता है? निजी क्षेत्र द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र उद्यमों पर पूर्ण रूप से या आंशिक रूप से स्वामित्व प्राप्त करना तथा उनका प्रबंध करना क्या कहलाता है? निजीकरण।
तो निजीकरण क्या होता है? जब किसी भी सार्वजनिक क्षेत्र या उद्यमों के पूर्ण रूप से उसका जो है स्वामित्व होता है किसी भी चीज़ पर, चाहे व्यापार हो या कंपनी हो या फैक्ट्री हो या कोई भी किसी भी तरह का जो है निजी वस्तु हो, उस पर जो है उसका पूर्ण स्वामित्व होता है, पूर्ण अधिकार होता है, इसे ही निजीकरण कहते हैं। इसके बाद है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? उन्नीस सौ छियासी में। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में। इसके बाद है नारियों की शक्ति में सुधार लाए बिना कल्याण की बात सोचना उसी प्रकार है जैसे एक पंख से उड़ान भरना है। किसने कहा था? स्वामी विवेकानंद ने कहा था। तो स्वामी विवेकानंद जी ने कितने बढ़िया बात कही है कि नारियों की स्थिति में सुधार लाए बिना अगर कल्याण की बात करें तो यह जो है उस तरह होगा जिस तरह की एक पंख से उड़ान भरना है। तो ये किसने कहा था? ये स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था। इसके बाद है ब्रिटेन में कब सार्वजनिक वयस्क मताधिकार को मान्यता मिली? उन्नीस सौ उनतीस में। उन्नीस सौ उनतीस में जो है सर्वप्रथम ब्रिटेन में सार्वजनिक वयस्क मताधिकार को जो है मत देने का अधिकार मिला उन्नीस सौ उनतीस में। इसके बाद है स्विट्जरलैंड में कब महिलाओं को मताधिकार प्राप्त हुआ? उन्नीस सौ इकहत्तर में। स्विट्जरलैंड में जो है सर्वप्रथम महिलाओं को मत देने का अधिकार मिला उन्नीस सौ इकहत्तर में। और अगर बात करें कि दुनिया में पहला ऐसा देश कौन सा है जिसने महिलाओं को मताधिकार सर्वप्रथम दिया था, वो है न्यूजीलैंड। तो न्यूजीलैंड विश्व का पहला ऐसा देश है जिसने सर्वप्रथम महिलाओं को जो है मताधिकार दिया था। मतलब मत देने का अधिकार सर्वप्रथम जो है किस देश में मिला? महिलाओं को न्यूजीलैंड में मिला था। ये भी आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ये थे जो है अर्थशास्त्र के कुल एक सौ जो है एक से छत्तीस प्रश्न, जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण था।